आप लोग के बेज़े में आते ही नहीं है कोई बात फॉर्स रिलेशन्सिप बेट्वीन फॉर्स एंड मुमेंट जिसको आप ये भी कह सकते है आप मुमें आप कुर्स लेपीयन आप नुटन सिकक्लंग अपोशा इस्मेंट अप्रशा आप गर दिप्रशा है इस्मेंट अनदेशन्सिप ये नहीं गर लोग कर लोग कर दिए अब आप देखो अभी मैं वहां नहीं जा रहा ह। अभी जब मैं फोर्स की बात करूँ गा तो देखो फोर्स एस इवर एंटो एंटू यह आपका देखो ना डिस ज़ए काईदे कें कि लोफ नुटन है यह न्यूटन सेर का यूटन सेकंड भी आप कह सकते हैं पहले चीज़ momentum को आपको small pcr denote करते देओ m into view देखिया आप moss देखो दोनों में आपका common moss दोनों में common force का मदद Newton's second law क्या कहते है कि force is defined as the product of the moss in the acceleration of the body और momentum क्या कहते है momentum is defined as the product of the moss and the velocity of that body this body के लिए आप उसको करें आप आजाएगा ये तो मैंने आपको एक छोटा सा नजरिया आपको दिया कि अगर कोई आपको पूछे कि force or momentum क्या है तो ये एगा अजिट के लिए अब हम आजाते हैं इसमें बाए second law of motion force is defined as the product of the moss and acceleration मैंने क्या गादा force is directly proportional to the moss moss increase करेगा force will be automatically increase if moss will be decrease आपने कादा moss को हप कर देंगे तो force भी हप हो जाएगा force is directly proportional to the acceleration acceleration अगर आप बढ़ाएंगे तो force आप का बढ़ जाएगा acceleration if you are going to lower decrease आप करेंगे तो force भी आपका क्या हो जाएगा is it clear fine तो इसके बढ़ा क्या हो जो कि ना आपने आपने consider किया a body has moss किसी body का moss मॉस आपका क्या है M है having its its initial velocity of the initial velocity U and suppose a force capital F is applied on that body so so X any cell velocity U changes to final velocity V in time T अगर कोई body body का मता आप भी body हो मैं भी body हूँ किताब भी body है यह पैन भी body है यह आपका कुछ भी हूँ कि गरण इस body का हमने मॉस आपका दे बुना दे सब्सक्राइब यह मॉस आपका क्या होगया यह रेस्ट में है जब रेस्ट में होगे इनकी initial velocity आपका क्या होगया ठीक होगे सब आपका और इसका जो अपका इसका एक्सेलेशन की बाद करेंगे अब आपने इस body में कोई force अपने force अपने एपनाइट को force force की आपकी जो unit होती है वो क्या होती है force कितने time तक अपने लगा है time theta और T आपका unit जो होगे जिस से कि unit भी साथ लिग दे देगा its initial velocity U and suppose a force F is applied on this body आपका आप इसकी जो initial velocity है now it will be change initial velocity है अपका नओड़ को देडा यह final velocity में अपका इस में प्रकी जो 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 होगे जो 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 and finally at a time कितने time तक आपने यह फो को अपने लिगा है आपका नओदव देशस करिया ? इसका मदू आप देखो यह बखो यहापे आपकर कर्फोस्ट जे इखो डेखो इक्वेसिन अप मोशन फ्र्स एक्वेसिन अप देखो फ्र्स एक्वेसिट आप मोशन क्या था ? v is equal to u plus 80 बदेखो फट था ? तो नवी नवी माइस u is equal to 80 What was this? It is untransposed U. U is shifted on the left-hand side. So on the right-hand side, it has positive sign. Transposed में आपका minus V. And we have to find out this A. A, A का मतब आपका क्यों हो गया? V minus U. अब अगर अपका इसको define करके लिखेंगे, आपका A means axillation. V means V का मतब आपका this is the final velocity. आप इसको किताब में औरों में भी देखेगा, और तब मुझसे जिक्र करिएगा. Final velocity minus initial velocity. Final velocity देखे, minus initial velocity. Over T का मतब आपका लिखेंगे, what is that? That is the time to do. अगर इसको पूरे, आपका इसको define करेंगे. अब, जब initial velocity is going to change into the final, इसका मतब क्या हो गया? कुल मिलाके क्या हो गया? कि acceleration का मतब क्यों हो गया? Final minus initial का मतब आपका? Change in velocity. Change in मतब. Final minus initial का मतब आपका? Change in velocity. और ओबर बच्चे, time taken का मतब. Is it clear? Fine? कोई शक है तो बता ही? अब देखे, या का, या या, यह देखो. अब आप क्या करेंगे देखे? Third pose में, substitute. The value of. A. In. Equation number one. From. Equation number two. Here it is. A की यह दो value आप देखे. You are looking this value, देखे आपको आपके. A is equal of A. V minus U को. यहां से lift करके, यहां shift कर दो. मुझको भी तू lift करा देखे. और first equation में shift करा देखे. And. And in place of A, you will light up as well. V minus U upon A. Clear हो गया, sir? अब आपका देखे. F. F is equal. M V. This is the binomial. Monomial है. So this will only multiply with the numerator. M V जा, M V. Plus minus का minus. M U जा, M U. M U है. So यह भी क्या होगे? अगर आप क्या देखेंगे? इसको अगर आप देखेंगे? इसका मतला देखेंगे. यह, final momentum. अब आप कहेंगे, sir, आपने momentum क्यों लिखा? देखेंगे, पी सिकॉर्टों आपका क्या होता है? M V. पहले लिख चको? तो यह, final momentum. माइनस के आप कहने हो? इनिसियल मुवमेंटम. मुवमेंटम. मूवमेंट और मुवमेंट में बढ़ा अंतार है. ओवर. इस अदर ताइम देखेंगे. होगे? तो जब ताइम देखेंगे लग जाता है, इसका अदर हो. अब आपका क्या होता है? फोर्स इज़गे. इसको क्या कर सकते हैं? इसको क्या लिख सकते? चेंज in मुवमेंटम. चेंज in मुवमेंटम. ओवर. और जब ताइम से किसी भी सीरीज को आपका, किसी भी निमेंटर को अगर आप डिवाइट करने हैं, उसका मताँ रेट होगा है. क्या होगा? अब आप इसको देगो, F is equal to rate of change, rate of change in momentum, यह देखिए, इसका मता, the force applied to a body, the force applied to the body is directly proportional to the rate of change in, C-H-A-N-A-N, change in momentum, which is produced, which is produced in a body, जो किसी भी body में आपका produce होता है, उसको आपका नावने बदर सिस्था, तो यह था, the change of momentum takes place in the direction of the force applied, यादर केगा, यह जो आप देखिए, यह change in, momentum takes place in the direction of the force applied, इसका मतलब क्या हो गया, कि यह भी आपका क्या है, एक vector quantity है, because vector quantity define, magnitude and direction, is it clear, please do it, कहीं पर कोई दिक्कत होती है, मुझे definitely बताओ, लेकिन पढ़ाई, पढ़ाई के हिसाब से करिये, मस्ती के हिसाब से नहीं, आप कुछ पूछेंगे, is it clear, f is equal to m into a, और आपका ना, आपका first equation से, आपने a is equal to v minus u upon t, निकाला, and then the value of a is shifted in equation number 1, आपका ना, then that was coming, आपका f is equal to final momentum minus initial momentum by time taken, in atlas I have written, आपका f is equal to rate of change in momentum, और उसके बाद आपका last में लिखा कि जो force applied in a body is dry, यान कि इसका मता क्या हो क्या, अगर ये increase होगा, तो ये भी increase होगा, and if it is going to be decreased, it will be automatically, क्योंकि डिरेक्टी पर पॉपसर में का मता, one is going to be increased, another will be automatically increased, is it clear, fine, yes sir, आपको, पका, इसकूल में पढ़ा दिया है, यहाँ समझा आया है, यहाँ समझा आया है, यहाँ आया, चलिए, जी sir, are you sure, hundred percent, पका है, चलिए, God bless you.